नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेटी फॉर्ट सीविल स्विसेश में देखे यूपी पीसेश का जो असिस्टेंट कंजर्वेटर और फॉरेस्ट का जो एक्जाम था आज उसका ये हिंदी और निबंद का पेपर है इसकी इनलेसिस कर लेते हैं 200 नंबर का था ये प्रस जो ये आपके अंडरलाइंड है इसका पुरा आर्थ बताना है और प्रस अंचे पढ़ने की प्रेसी यानिकी इसको समराइज करके अपने शब्दों में छोटा सा लिखना है ठीक है तो करीबन ये आपको ये समराइज प्रेसी वाला होगा आपका इसाब किताब तो पीस नमबर का आपका पत्र लेखना आया तक कारेले अदेस और अधिसुचना ठीक है और उसमें अंतर करना था और कारेले अदेस का उधारन पदाना था ये नॉर्मल हिंदी वाले जो मैंने तीन बदा रखें तीन बचे हुए हैं भी ये आपको कंप्लीट करा दिया जाए और करनाज बोली की विशेष्टाओं को बताना था दस नमबर में तो ये कुछ दो बस यहां पे अलग हैं बाकी लगभग पेपर सेमी था जैसा यूपी पीसेस मेंस में आता है फिर मोहावरे और लोकुतिया हैं 25 नमबर की पाच मोहावरे हैं इनको पहले आपको इनका आर 30% से ज्यादा कोर्स हो चुका है टोटल हिंदी का कोर्स ठीक है इसमें इवन कई सारा पार्ट जो है वह आप हिंदी ऑप्शनल के लिभी यूज़ कर सकते हैं दिरे दिरे उसको भी कंप्लीट कराएंगे फिर नेक्स है इसमें निबंध लिखना है आपको अब देगे 100 अब अब लिखने तो यह दो निबंध लिखने ते और शाथ साथ सोट इसका सेमी था विल्कुल तो इसमें देखिया है यह एसी आफ वाले में काफी कम लोग एक्साम देते हैं 2000 के लोग तो मेंस के लिख्ट हुए थे करीबन और यह है थोड़ी अनलिस इसकी पीडिया मैं आपको दे दूँगा यहां पर हमारा जो चैनल है टेलिग्राम में ओनली यहां पर यूपी पीसेस के किसी भी एक्जाम की अब तहरी कर रहा है इसको तुरण जोइन कर लिए पीसेस जैक की वैकेंसी भी आ गई है और उसके लिए में ट्रेल मिलेगा था इंक्यों फॉर लि